Hello friends, welcome to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम अपने पाँच नंबर के kanhaji के लिए night suit बनाएँगे। हमने यहाँ इसे मेजरमेंट चार्ट की हेल्प से बनाया हुआ है। इसकी हेल्प से आप जीरो से लेकर दस नंबर तक के kanhaji के लिए night suit बना सकते हैं। तो चलिए हम इसे बना लेते हैं। यहाँ पे हमने मेजरमेंट ली हुई है। ये देखिए हमने यहाँ पे kanhaji का नंबर लिखा हुआ है, जीरो से लेकर दस नंबर तक के kanhaji। और यहाँ पे हमने लिखा है कपड़ा कटेगा, जितना भी हमारा कपड़ा कटेगा उसकी लंबाई और चौड़ाई हमने लिखी हुई है। तो आज हम पाँच नंबर के kanhaji के लिए बना रहे हैं। तो ये देखिए पाँच नंबर के kanhaji के लिए सात इंच लंबा और साढ़े चार इंच चौड़ा कपड़ा चाहिए। इसकी लंबाई सात इंच है और इसकी चौड़ाई देखिए साढ़े चार इंच है। अब हमें सबसे पहले अपने कपड़े को नीचे से फोल्ड करके इतना सिलना है। आपको सभी नंबर के kanhaji में लगभग एक इंच तक फोल्ड कर देना है नीचे से। तो हम यहाँ फोल्ड करके सिलाई लगा लेते हैं। हमने इसे सात इंच लंबा कट किया था। अब देखिए सिलने के बाद ये सिक्स इंच हो गया है। ऐसे ही आपको सभी नंबर में करना है। अगर आप तीन नंबर के बना रहे हैं तो छः इंच लंबा कट करेंगे, फिर आपका सिलने के बाद वो पाँच इंच हो जाएगा। ऐसे करके हम अपने सभी नंबर में करेंगे। अब इसे हम बीच से फोल्ड करते हैं ऐसे। हमें इसे यहाँ से कट करना है हल्का सा। देखिए हमने बस इतना ही कट किया है। अब हम इसे यहाँ से मार्क लगाएँगे। हमें इस मार्क के ऊपर से कट कर लेना है। हमने यहाँ से इसे कट करके अलग कर लिया। अब हमने देखिए व्हाइट कलर का कपड़ा लिया है, इसमें से हम और एक पट्टी कट करेंगे। तो देखिए यहाँ से अगर हम सीधी साइड से खींचते हैं तो ये स्ट्रेचेबल नहीं है और यहाँ से खींचते हैं तो ये स्ट्रेचेबल है। तो हम इधर से इसे कट करेंगे। यहाँ पे देखिए हमने दो और एक पट्टी कट कर ली, एक हमारी थोड़ी पतली है और एक हमारी थोड़ी चौड़ी है। इसमें से चौड़ी वाली पट्टी को हमें लेफ्ट साइड लगाना है और पतली वाली को हम राइट साइड पे लगाएँगे। तो पहले हम चौड़ी वाली को देखिए कैसे लगाएँगे। यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे इसे और यहाँ इसके ऊपर रख के सिलेंगे। हमें इस और एक पट्टी को यहाँ से लेके यहाँ तक लगाना है। तो हम इसके ऊपर रख के सिलाई लगा लेते हैं। हमने यहाँ देखिए इसके ऊपर सिलाई लगा ली है। हमने बहुत थोड़ा थोड़ा ही सिला है। अब हमें इसे ऐसे करके पलटना है, ऐसे। और यहाँ इसके ऊपर से भी एक सिलाई लगा लेनी है इधर से। हमें ध्यान देना है कि हमारा ये वाला फैब्रिक जो अंदर वाला है, हम इसके ऊपर ही इसको ऐसे रखें और फिर सिलाई लगाएं। ऐसा करने से ये बहुत अच्छे से सेट होगा। तो हम इसके ऊपर भी एक सिलाई लगा लेते हैं। हमने इसके ऊपर यहाँ से सिलाई लगा ली है, प्लस हमने इधर से भी सिलाई लगा ली है। इसमें आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, जब आप इधर से सिलाई लगाएं तो आपको अपनी सिलाई छोटी करके लगानी है और जब आप इधर वाली सिलाई लगाते हो तो आप अपनी सिलाई बड़ी करके लगाएं। इससे क्या होता है कि यहाँ से थोड़ा सा हल्का सा सिकन आता है और उससे इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है। ये परफेक्ट राउंड शेप ले लेता है। अब हमने अपनी पतली वाली और एक पट्टी ली है, इसे हमने देखिए एक साइड से फोल्ड करके सिलाई लगा ली है और ये जो दूसरी साइड हमारी नहीं सिली हुई है उसे हम यहाँ से इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक लगाएँगे। तो हम इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेते हैं। इसके ऊपर और एक पट्टी को सिल लिया है। यहाँ देखिए नीचे से हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा रखा है और यहाँ से हमने पूरा कट कर दिया है। हम इसे फोल्ड करके पाइपिंग लगाएँगे। तो हमें देखिए इधर से पहले यहाँ से इसे फोल्ड करना है ऐसे, ताकि यहाँ पे फिनिशिंग आए अच्छी सी। अब हम इसे यहाँ से एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे करके। देखिए ये हमारी पाइपिंग आएगी ऐसे। अब हम यहाँ से ऐसे सिलाई लगाएँगे और ऐसे करके हम पूरे को कंप्लीट करेंगे। हमने यहाँ देखिए इसके ऊपर पाइपिंग लगा ली। अब इसमें से हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है, तो ये ऊपर से ऐसे कट कर देंगे और यहाँ नीचे वाले को ऐसे करके कट कर देंगे। अब इन दोनों को हमें यहाँ से ऐसे एक दूसरे के ऊपर रख के पिन कर लेना है। हमने यहाँ से पिन लगा लिया। अब इसे ऐसे फोल्ड करेंगे। इसे फोल्ड करने के बाद हम यहाँ से आर्म होल कट कर लेंगे। आर्म होल कट करने के बाद हमें नेक भी कट कर लेना है। ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है। अब हमने एक और स्काई ब्लू कलर में फैब्रिक ले लिया है। हम इसे इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और रखने के बाद हमें यहाँ नीचे से एक इंच एक्स्ट्रा रखना है और बाकी इसी पे कट कर लेना है। हमने इसे कट कर लिया है। अब यहाँ से जो हमारा एक इंच एक्स्ट्रा है उसे हम फोल्ड करके सिलेंगे, जैसे हमने इसे सिला था। इसे नीचे से ऐसे एक इंच फोल्ड कर लेंगे ऐसे करके और सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर। हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली। हमने इसे सीधी साइड से रखा है। अब इस वाले को उल्टी साइड से इसके ऊपर रखेंगे। हमने यहाँ पे दोनों कंधे को सिल लिया है। अब हमने स्काई ब्लू कलर में और एक पट्टी ली है, इसे ऐसे बीच से फोल्ड करेंगे और यहाँ स्लीव के ऊपर रख के सिलाई लगाएंगे। हमने यहाँ दोनों स्लीव के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब हम इसे ऐसे पलट लेंगे पीछे पूरा और ऊपर से यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन देते हुए हम इसके ऊपर ऐसे करके सिलाई लगा लेंगे। तो हम दोनों स्लीव को सिल लेते हैं। हमने यहाँ स्लीव के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब इसे फोल्ड कर लेते हैं ऐसे करके। इसे हमने नीचे से एक बराबर से फोल्ड कर लिया। अब हमें बीच में कट करना है, जितना हमने इसमें कट किया था ये देखिए उतना ही इसमें भी कट कर लेंगे। जैसे हमने फ्रंट पार्ट पे किया था वैसे ही हम बैक पार्ट पे भी कट कर ले रहे हैं।
ये देखिए कट चुका है। इसके इधर वाले पार्ट पे हम कुछ नहीं करेंगे, लेकिन इधर हम जैसे हमने स्लीव को फोल्ड किया है वैसे ही हम यहाँ से यहाँ तक और एक पट्टी रख के फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। तो हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब हमारी ये वाली साइड फोल्डेड है और ये खुली हुई है। अब देखिए हम इसे कैसे सिलेंगे। ऐसे बीच से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगानी है और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक सिलना है और इसे यहाँ से यहाँ तक सिलना है। तो हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। हमने यहाँ इसके ऊपर सिलाई लगा ली। देखिए यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। तो सीधा करने के लिए हमें ये पिन निकाल लेना है। अब देखिए ये पूरा खुल गया है। जब हम इसके ऊपर प्रेस लगाएंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो हम इसके ऊपर प्रेस लगा लेते हैं एक बार। देखिए हमने इसके ऊपर प्रेस लगाया तो ये अच्छे से सेट हो गया है। ये आगे से पूरा खुला है। हम इसे अपने thakurji को बहुत आराम से पहना सकते हैं। अब हम इसके नेक को स्टिच करेंगे। जैसे हमने स्लीव पे और पट्टी की हेल्प से सिलाई लगाई, वैसे हम इसके पूरे नेक को भी कर लेंगे। हमने यहाँ इसके नेक को भी बना के कंप्लीट कर लिया है। अब हमने देखिए यहाँ पे व्हाइट कलर में एक फैब्रिक लिया है। इसकी लंबाई हमने दो इंच और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े तीन इंच रखी है। अगर हम इसे ऐसे बीच से फोल्ड करते हैं तो ये देखिए ये हमारी ड्रेस पे ऐसे आता है। ऐसे करके आपको सारी साइड में मेजरमेंट लेनी है इसकी। हमने यहाँ इसके ऊपर सिलाई लगा ली, देखिए चारों साइड से। अब हम इसे ऐसे अलग करते हैं। हमारा दोनों फैब्रिक अलग हो गया। इसमें से हमें एक फैब्रिक कट कर देना है ऐसे। अब हम इसे पलट लेंगे। देखिए हमने इसे पलट लिया। अब हम इसके ऊपर एक बार प्रेस लगा लेते हैं। हमने इसके ऊपर प्रेस लगा लिया। अब हम यहाँ से छोटी छोटी सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर। हमने यहाँ से सिल लिया है। देखिए ये ऐसा हो गया है। अब हमें यहाँ से इसे ऐसे फोल्ड करना है, ऐसे, और इधर से भी फोल्ड करना है और हमें पीछे से ही सिल लेना है इसे।
हमने ऐसे सिल लिया। अब हम दो मोती लेंगे और एक को यहाँ और एक को यहाँ लगा लेंगे यहाँ पे। तो हम दो मोती लगा लेते हैं इसके ऊपर। देखिए हमने यहाँ पे सिल लिया ऐसे। अभी हम धागे को कट नहीं करेंगे। हमने यहाँ पे देखिए रेड कलर में नेट लिया हुआ है, इसे हम ऐसे रोल करेंगे और रोल करने के बाद यहाँ बीच में बांधेंगे ऐसे करके। हमने यहाँ इसमें नॉट लगा ली। अब यहाँ से देखिए हमारा रेड वाला जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम थोड़ा थोड़ा कट कर लेंगे। ये हमारा बन के कंप्लीट हो गया है। अब हम इसे यहाँ पे लगा लेंगे। हमने यहाँ इसके ऊपर इसे लगा लिया। अभी देखिए हमारा जो खुला वाला हिस्सा है यहाँ पे हमें चिट चैट बटन लगानी है। अब देखिए यहाँ पे हमने ये चिट चैट बटन ली हुई है, इसे हम खोलेंगे। एक को हमें यहाँ पे रखना है और इसके दूसरे हिस्से को हमें यहाँ पे रखना है। ऐसे करके हम इसे इसके साथ सिल लेंगे ताकि हम इस ड्रेस को आराम से ऐसे बंद कर सकें। हमें एक चिट चैट बटन यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, टोटल तीन यहाँ पे लगानी है और हमें दो इसके ऊपर लगानी है। हम टोटल पांच चिट चैट बटन इसके ऊपर लगाएंगे। तो हम बटन लगा लेते हैं इसके ऊपर। सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे अपने night suit को बना के कंप्लीट कर लिया है। I hope video आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। So thank you friends, thank you for watching.